हेलो दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने चैनल Ahire Vlog में। आज मैं आपको बता रहा हूँ जो iPhone चौदह में जो डायनेमिक मोड आया हुआ है वो आप Android में भी यूज़ कर सकते हो। वो कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताऊंगा। आपको पहले ऐप स्टोर पे जाना है और ऐप स्टोर पे आपको डाउनलोड करना है डायनेमिक स्पॉट करके। देख सकते हो आप, ये मेरा Dynamic island करके है। इसको मैं अभी अपडेट करता हूँ। अपडेट ये बता रहा है, ये अपडेट कर रहा हूँ देखो मैं। और ऊपर देख सकते हो आप डायनेमिक मोड में आप देख सकते हो इसमें नोटिफिकेशन वगैरह सब आता है, ठीक है। ये सिस्टम आप अच्छे से आईओएस में भी चालू कर सकते हो। ये जैसे ये ओके मांगेगा सब इसको परमिशन अलाउ कर देना है। आप देख सकते हो मैंने सब परमिशन अलाउ कर दिया है इसमें। और अ, अभी देखो ये ऊपर डायनेमिक मोड आ जाएगा, देख सकते हो आप। ऊपर जैसे मतलब डायनेमिक मोड आता है वैसे ही सेम इसमें भी आता है। इसमें बैटरी वगैरह जो सब चार्जिंग वगैरह होता है वो सब ऊपर बताता है, देख सकते हो आप। ये देखो आया ऊपर, सेम डायनेमिक मोड जैसे आ जाता है। ये परमिशन मांग रहा है, इसको अलाउ कर देना है, देख सकते हो आप। Same Apple iOS fourteen pro जो है उसमें जो डायनेमिक मोड आया वो आप अपने आईओएस डिवाइस में भी आ, आपके Android डिवाइस में भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। सेम वैसा फीचर है जो Android में भी आ चुका है। खाली आपको क्या करना है, एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है और उसका जो परमिशन रहता है वो सब अलाउ करना है। ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए आपके अपने चैनल Ahire Vlog को लाइक, शेयर और सब्सक्राइबर का बटन दबा दीजिए। Okay, thank you.